Hello Everyone, कैसे हैं आप लोग सब? मैं हूं Priya Khandelwal. आज हम बनाएंगे mango phirni. ये बहुत creamy और delicious Indian dessert है। अभी mango का सीजन चल रहा है तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। ये सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट से बन जाती है। आज मैं आपको mango phirni दो तरह से बताऊंगी कि कैसे सर्व कर सकते हैं। अगर आप ये mango phirni ट्राई करेंगे तो आप mango कुल्फी और आइसक्रीम भूल जाएंगे पूरी तरह से। देखिए कितनी creamy और delicious mango phirni बनके तैयार हो जाएगी सिर्फ आधे घंटे में। तो चलिए बिना किसी देरी के mango phirni बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने लिए हैं चार चम्मच चावल। यहाँ मैंने 50 ग्राम बासमती चावल लिए हैं। इसको मैंने धो के रखा हुआ है और आधे घंटे से आप भिगो के रख दें। आपके पास अगर बासमती चावल नहीं है तो आप कोई से भी और चावल यूज कर सकते हैं। अगर आप चावल का पाउडर भी यूज करना चाहते हैं तो पहले चावल को भिगोएं, उसके बाद उसको ड्राई करें और फिर पाउडर फॉर्म में कर लें। आप चावल को साइड में रख के एक तरफ दूध उबाल लेंगे। मैंने यहाँ पे एक लीटर फुल फैट मिल्क लिया है। आप फुल फैट मिल्क ही यूज करें, इससे जो फिरनी है बहुत creamy और बहुत थिक बनती है। अब चावल का एक पेस्ट बना लें। इसमें आप तीन चार चम्मच पानी डाल के इसका एक पतला महीन पेस्ट बना लें। इसके बाद हम जो mango पल्प है ये बनाएंगे। इसके लिए मैंने तीन आपको आम लिए हैं। इसे रफली चॉप कर लें और इसकी भी प्यूरी बना के रख लें। दूध हमारा उबल चुका है अच्छे से। फिरनी बनाना बहुत आसान है, इसका रेशो बहुत सिंपल है। एक लीटर दूध में आप 100 ग्राम चीनी लेंगे और 50 ग्राम चावल लेंगे। अब जो आपने चावल का पेस्ट बनाया था वो इसमें डालें। इसे हम बॉईल होने देंगे मीडियम फ्लेम पर। आपको इसे तब तक कुक करना है जब तक अच्छे से दूध उबल जाए और चावल कुक हो जाए पूरी तरह से। जो दूध है वो धीरे धीरे उबल के थिक होता जाएगा और इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट हो जाएगी। अच्छे से उबालें इसे 10 से 15 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे। ध्यान रखें इसे स्टर करते रहें, जो चावल है वो पैन से स्टिक हो जाता है। आज मैं दो तरह से फिरनी बनाऊंगी। एक जो traditional स्टाइल में होती है जिसमें हम मिट्टी के बर्तन में सर्व करेंगे, और जो दूसरा स्टाइल है इसमें मैं एक थोड़ा सा डिफरेंट तरह से सर्व करके दिखाऊंगी आपको। दोनों ही तरह से फिरनी बहुत टेस्टी लगती है। आप जो चाहें आप वो यूज कर सकते हैं। दूध अच्छे से थिक होता जा रहा है। ध्यान रखें मैंने यहाँ पे आपोस आम यूज करे हैं। अगर आपके पास कोई भी और आम अवेलेबल है तो आप यूज कर सकते हैं। आप चाहें तो थोड़ा सा फूड कलर भी डाल सकते हैं, बट जो आपोस आम है उसका जो केसर कलर है वो बहुत अच्छा आएगा फिरनी में, इसलिए मैं कुछ भी और ऐड नहीं कर रही हूँ। 10 से 12 मिनट में चावल हमारे कुक हो गए हैं अच्छे से। थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा ये। इसमें अब आप एक कप mango का पल्प डालेंगे। मैंने सिर्फ आम को पीस लिया था एक महीन पेस्ट में, इसमें पानी या दूध बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है। थोड़ा सा आम का पेस्ट मैं बाद के लिए बचाऊंगी जो हम गार्निश में यूज करेंगे। अच्छे से मिक्स करें इसे। मैंने यहाँ पे चीनी अभी इसलिए नहीं डाली है क्योंकि हम पहले टेस्ट करेंगे। आम में भी मिठास होती है। अगर आपको लगता है तो आप चीनी की क्वांटिटी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। अगर आप प्लेन फिरनी बनाना चाहते हैं तो इस स्टेज में आम की जगह आप थोड़ा सा केसर भी डाल सकते हैं और चीनी डाल के इसे कुक कर लें। मैंने यहाँ पे एक नॉन स्टिक पैन यूज़ किया है। ये हेल्प करेगा कि फिरनी बिल्कुल भी स्टिक नहीं हो नीचे पैन से। अब आप 100 ग्राम चीनी डालें।
अच्छे से मिक्स करें इसे। आप देखिए फिरनी अच्छी गाढ़ी हो चुकी है। इसमें हम डालेंगे इलायची क्रश करी हुई चार से पाँच। फिरनी को और रिच बनाने के लिए आप इस स्टेज में दो चम्मच काजू का पेस्ट भी डाल सकते हैं या फिर बादाम का पाउडर भी डाल सकते हैं। मैं दोनों ही स्किप कर रही हूँ अभी के लिए। अच्छे से मिक्स करें। जब आपकी फिरनी एकदम थिक और creamy हो जाए पंद्रह से बीस मिनट में, तब आप गैस ऑफ करके इसे ठंडा कर लें। एक बात का ज़रूर ध्यान रखें, जब ये ठंडी होती है तभी और गाढ़ी भी होगी और इसे हम फ्रिज में भी सेट रखेंगे। मुझे थोड़ी सी चीनी कम लग रही है, इसलिए मैंने 20 से 25 ग्राम चीनी और डाली है। अच्छे से मिक्स करें। चावल अच्छे से कुक हो गया है और फिरनी गाढ़ी हो गई है। गैस ऑफ करके इसे ठंडा कर लें। इसे आप सर्विंग बोल में निकाल लें। मैंने यहाँ मिट्टी का एक बोल लिया है, इसमें सर्व करें। अगर आपके पास मिट्टी का बोल नहीं है तो आप एक नॉर्मल बोल में भी निकाल सकते हैं। मेरे पास दो कुल्हड़ भी थे मिट्टी के, तो मैंने उसमें भी निकाल ली है थोड़ी सी फिरनी। इसे हम फ्रिज में अब ठंडा कर लेंगे दो से तीन घंटे के लिए। जब आपकी फिरनी अच्छे से चिल हो जाए, इसके ऊपर आप टॉप कर सकते हैं थोड़े से मैंगो चंक्स के साथ। बहुत अच्छा लगता है ऐसे अगर आप सर्व करेंगे तो। अगर आप ये mangophirni ट्राई करेंगे तो आप आइसक्रीम भूल जाएंगे, इतनी creamy और delicious तैयार होगी। आपको बहुत मज़ा आएगा ये फिरनी खा के। मैं आज आपको एक रोज़ बनाना सिखाऊंगी आम की ऐसे स्लाइसेस से। तो एक बड़ा आम का स्लाइस लें, इसका छिलका निकाल लें, ऐसे पतला पतला ऐसे काट लें, जैसे मैं दिखा रही हूँ आपको वीडियो में। फिर जो फिरनी है इसके ऊपर ऐसे हम टॉप करेंगे, जैसे मैं वीडियो में आपको दिखा रही हूँ। आप इसे एक सर्कल में अरेंज करते जाएं, इससे ऐसे एक रोज़ तैयार हो जाएगा जो बहुत सुंदर लगता है। आप चाहें तो आपके बच्चों को भी इन्वॉल्व कर सकते हैं स्टेज में, उन्हें बहुत मजा आएगा। तो आपकी ट्रेडिशनल तरह की फिरनी तैयार है, इसको तुरंत ही सर्व करें। एक और तरह से आप फिरनी बना सकते हैं। ऐसे टॉल ग्लासेस लें, सबसे पहले नीचे लेयर डालें चॉप्ड Mangoes की, फिर हम डालेंगे फिरनी की लेयर। ये बहुत सुंदर डेजर्ट है, अगर आप इसे ऐसे सर्व करेंगे किसी पार्टी में तो गेस्ट बहुत खुश हो जाएंगे। इसके ऊपर आप टॉप करें ऐसे मैंगो प्यूरी, जो हमने मैंगो का पल्प बना रखा था, आप उससे टॉप करें। इसे मैं टॉप करूंगी आम के चंक्स के साथ। अगर आप ऐसे फिरनी सर्व करेंगे तो आपके घर वाले उंगलियां चाटते रह जाएंगे। ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें। आप मुझे कमेंट्स में बताएं आपको कैसी लगी। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। आपको दोनों फिरनी में से कौन सा स्टाइल अच्छा लगा सर्व करने के लिए मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें, ये कंप्लीटली फ्री है। उसी के पास में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक करें ताकि आपको नोटिफिकेशन आए मेरी वीडियोस की सबसे पहले। आप इस फिरनी की रेसिपी अगर ट्राई करते हैं तो इसकी फोटोज मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भेज सकते हैं। दोनों के जो लिंक्स हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई हैं। मैं फिर लौटूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए stay safe and stay healthy.